TRANSPORT TV पर आपका स्वागत है। मैं हूं मनिंदर सिंह और आप देख रहे हैं ग्राउंड रिपोर्ट। आज एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस है और ट्रांसपोर्ट समुदाय के लिए ये जो डेट है वो बेहद इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए क्योंकि हाल ही में जो MOTOR VEHICLE ACT nineteen eighty eight में तिरानवे संशोधन हुए हैं मोटर व्हीकल अमेंडमेंट बिल दो हज़ार उन्नीस के जरिए, उसके जो ज़्यादातर प्रावधान है वो तिरानवे जो संशोधन है उसके ज़्यादातर जो प्रावधान है वो आज एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से पूरे देश में लागू हो गए हैं। ये जो संशोधन हुए हैं MOTOR VEHICLE ACT में वो काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव हैं। कई तरह के जो उससे बदलाव आएंगे पूरे ट्रांसपोर्ट समुदाय में, पूरे एक्ट के अंदर, और कई जगह पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। तो हम आपको आज इस रिपोर्ट में ये बताना चाहते हैं कि आज एक सितंबर से कौन कौन से ऐसे प्रावधान हैं जो लागू हो गए हैं और कौन से ऐसे प्रावधान हैं जो अभी भी लागू नहीं हुए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें PENALTIES की, जिसकी सबसे ज़्यादा चर्चा हुई इस अमेंडमेंट्स के अंदर के जो जुर्माने हैं, ट्रैफिक के जुर्माने हैं खास करके, वो जो काफ़ी गुना बढ़ा दिए गए हैं, वो आपको बता दें कि आज एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से वो लागू हो गए हैं। हमारी आपको राय यही है कि ये जो PENALTIES बढ़ाई गई हैं, जितना हो सके इनसे बच के रहिए, इसके बारे में जानकारी रखिए, क्या सही है क्या गलत है, कब चालान हो सकता है कब नहीं हो सकता है और कौन सी पेनल्टी का कितना जुर्माना है। जितना हो सके आप इसे याद रखें, अपने अधिकार भी याद रखें कि किस केस में आपका चालान हो सकता है और किस केस में नहीं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि DRIVING LICENCE को लेकर काफ़ी सारे बदलाव हुए थे इस एक्ट के अंदर और काफ़ी अच्छे बदलाव हैं, उसका काफ़ी स्वागत किया गया जो ड्राइवर कम्युनिटी है उसके द्वारा। जैसे सबसे पहला जो बदलाव था वो ये था कि जो आठवीं पास की जो शर्त है वो हटा ली गई है। अगर अभी आपके पास कोई भी शैक्षिक योग्यता नहीं है, आप स्कूल कभी नहीं गए हैं, तो भी आप अपना हैवी DRIVING LICENCE बनवा सकते हैं। आज एक सितंबर से ये लागू हो गया है। आप अपने आर टी ओ को ये बात बता सकते हैं, उसको पता होगा, और वहाँ पर जाके अपना लाइसेंस बनवा सकते हैं। इसके अलावा जो हमने आपको बताया था कि जो वैलिडिटी है वो हैवी लाइसेंस की, वो भी तीन साल से बढ़ाकर पाँच साल कर दी गई है। वो तमाम चीज़ें आज से लागू हो गई हैं। इसके बाद जो एक बड़ा बदलाव एक्ट के अंदर हुआ है वो चैप्टर फाइव के तहत हुआ है, जिसके अंदर स्टेज कैरेज परमिट्स की खास तौर पर बात है, बस परमिट्स की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव हैं, पॉलिसी चेंजेस हैं उसके अंदर असल में, जिसकी डिटेल में रिपोर्ट्स आने वाले दिनों में आप TRANSPORT TV पर देखेंगे। वो तमाम जो बदलाव हैं वो भी लागू कर दिए गए हैं। जो लागू नहीं हुआ है वो है MOTOR VEHICLE INSURANCE को लेकर जो पूरे का पूरा चैप्टर ग्यारह बदल दिया गया है, जिसके बारे में रिपोर्ट्स आ चुकी हैं TRANSPORT TV के ऊपर। वो जो प्रावधान है वो अभी होल्ड पर है, वो अभी लागू नहीं हुए हैं। तो जो प्रावधान एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से लागू नहीं हुए हैं वो भी मैं आपको बता दूं, उसमें मुख्य तौर पर वो वाले प्रावधान हैं जो MOTOR VEHICLE INSURANCE से रिलेटेड है, जिसके बारे में कई रिपोर्ट्स आप TRANSPORT TV पर अब तक देख चुके हैं। आ, तो एक तो प्रावधान उसमें ये था कि जो अभी ड्राइवर है, गाड़ी का जो ड्राइवर होगा उसको थर्ड पार्टी माना जाएगा एक्सीडेंट होने के केस में और उसे क्लेम पहले से ज़्यादा मिलने की उम्मीद है। और एक्सीडेंट में अगर किसी की मौत हो जाती है तो कम से कम पाँच लाख का जो है वो क्लेम मिलेगा। तो ये कुछ अच्छे प्रावधान हैं, लेकिन जो एक खतरनाक प्रावधान भी इसमें हमने आपको बताया था कि हो सकता है कि आप जो है प्रीमियम भी दे दें थर्ड पार्टी का और उसके बावजूद भी जो क्लेम है वो आपको देना पड़ जाए या उसका एक हिस्सा आपको देना पड़ जाए। वो तमाम रिपोर्ट हम आपको दिखा चुके हैं। फिलहाल वो लागू नहीं हुए हैं, आने वाले दिनों में ज़रूर होगी, तब हम आपको इसके बारे में सूचित करेंगे। यहाँ पर मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि अगर मोटर व्हीकल अमेंडमेंट के बारे में आप कुछ भी जानना चाहते हैं, जो तमाम बदलाव हुए हैं, तो आप TRANSPORT TV पर जाके यूट्यूब पे वहाँ पे आप देखें एक प्ले लिस्ट करके एक सेक्शन होता है। प्ले लिस्ट के अंदर एक फोल्डर है M V amendment, motor vehicle amendment, उसके अंदर तमाम वो जो वीडियो हमने डाले हैं जो ये संशोधनों से संबंधित है। अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लें, आपको जानकारी रहेगी और अगर कोई जुर्माना वगैरह होता है तो आपको पहले से उसके बारे में पता होगा। लेकिन यहाँ पर हम आपको बता दें कि एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से हालांकि पूरे देश के अंदर ये जो संशोधन है वो लागू हो गए हैं, लेकिन एक ऐसा राज्य है यहाँ पर ये संशोधन अभी लागू नहीं है, वो है WEST BENGAL. जी हाँ, पश्चिम बंगाल के अंदर अगर आपकी गाड़ी जाती है तो या आप वहीं के ऑपरेटर हैं तो जो भी प्रावधान हमने अभी बात की, PENALTIES चाहे जुर्माने हैं, चाहे DRIVING LICENCE को लेकर या बस परमिट्स को लेकर, कोई भी प्रावधान अभी WEST BENGAL के अंदर लागू नहीं होगा। जी हाँ, इसके बारे में जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं WEST BENGAL के, उन्होंने बाकायदा विधानसभा के अंदर एक स्टेटमेंट दी है। वो क्या स्टेटमेंट है आपको सुनाते हैं। तो जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर शुभेंदु अधिकारी WEST BENGAL के, जो उन्होंने स्टेटमेंट दी वो मैं आपको बता रहा हूं। The new motor vehicles act will not be implemented in Bengal as of now. We are not on the same page over the huge fine that has been suggested will be imposed on drivers. We are still discussing the matter with the center. We also have an objection to the clause that a company from which you are buying a vehicle will be entitled to give its fitness certificate. तो इस स्टेटमेंट से साफ है, उनका कहना है कि जो बेतहाशा जुर्माने बढ़ा दिए गए हैं एक्ट के अंदर, WEST BENGAL सरकार उससे सहमत नहीं है। इसके बारे में वो केंद्र सरकार से बात कर रही है, उसके बाद ही वो इसको WEST BENGAL में लागू करेंगे। एक और नुक्ता उन्होंने उठाया कि जो एक्ट के अंदर नई बात आई है कि जो कंपनी वाहन बेच रही है वही गाड़ी की व्हीकल फिटनेस कर सकेगी, उस प्रावधान से भी जो सरकार है WEST BENGAL की वो सहमत नहीं है। इसलिए वो कोई भी प्रावधान, कोई भी जो नया अमेंडमेंट है उसको WEST BENGAL में लागू नहीं कर रहे हैं। यहां पर मैं आपको बता दूं, जो ट्रांसपोर्ट का विषय होता है वो कॉन्करेंट लिस्ट में होता है, उस पर सेंटर और स्टेट दोनों का बराबर अधिकार होता है। तो कई केसेस में स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो वो जो अमेंडमेंट्स हुई हैं उसको लागू नहीं कर सकती हैं। और इस केस में सिर्फ WEST BENGAL ने ऐसा किया है, बाकी देश में तमाम जो अमेंडमेंट जैसे मैंने पहले बताया वो एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से ज़्यादातर जो अमेंडमेंट्स हैं वो लागू होने जा रही हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस जानकारी का आपको ज़रूर कोई ना कोई लाभ होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अगर आपको TRANSPORT TV अच्छा लगता है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन भी दबाएं। TRANSPORT TV देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
TRANSPORT TV को यूट्यूब पर अभी करें सब्सक्राइब और दबाएं बेल आइकन। फेसबुक पर लाइक करें हमारा पेज और ट्विटर पर भी करें फॉलो। TRANSPORT TV, जानकारी लाभकारी।